तोपिक है हमारा यह टॉपिक मुल्क राज आनंद का ही है मुल्क राज आनंद का टॉपिक हम करेंगे आज मैं आपका पीछे का रिविजन ना कराते हुए क्योंकि अलड़ी हम डिसकस कर चुके हैं मुल्क राज आनंद के बारे में दो बार मैंने आपको उनके बारे में बता क्रिटिकल बाते उनके बारे में आज मैं बताने वाला हूँ ऐसे फैक्ट जो एक्जाम में पूछे जाते हैं या पूछे जा सकते हैं ऐसे फैक्ट की हम बाते करेंगे दोस्तो एक्चुली आज एक क्लास थोड़ी शॉर्ट होगी शॉर्ट इस विज़े से होगी मैं रीजन जाना पड़ेगा नोट्स को रोकने के लिए तो इस विज़े से मैं थोड़ी सी क्लास शॉर्ट ले पाऊंगा लेकिन क्लास जो आज मैं लेने वाला हूँ आपके लिए बहुत प्रिश्यस बहुत इंपोर्टेंट होने वाली है कुछ फैक्ट्स कुछ बातें जो आज आनंद के बारे में आपको नहीं पता है वो पता चल पाएंगी और इसके अलावा एक बात और मैं कहाना चाहूंगा हमारे PGT के ही हापर जो केंडिडेट्स युड़े हुए हैं हो सकता है कि वो नोट्स डिस्पैच हो गये थे तो इस वज़े से जो वो नोट्स नोट्स मिलता है कि उसमें के पूस्ट गरी जोचिंघ के और इसके अलावा जो आपके यह Bio Yoga लेकर नोट्स है वो उसमें handwritten है तो इस वज़े से वो बहुत precious notes है तो दूस्तों अगर आपके पास किसी के पास पहुंचते हैं तो please उसको आप लोग return कर देना मतलब किसी जिसके पास भी पहुंचे तो उसको आप मुझे return कर देना चाहे कोई भी career charges आता है I will pay for that तो वो मैं आपको pay कर दूँगो कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी तो आप उसको केवल जिसके पास भी पहुंच जाए तो return कर देना वैसे मैं देखता हूं मैंने रिक्वारी की उशिस की है रुख जाते हैं तो बैटर है नहीं रुखते तो भी मुझे कोई दर नहीं क्योंकि आप में से किसी के पास जाएंगे और आप उसको वापिस दे सकते हैं हाँ वो बात अलग है कि कोई ऐसे मेंबर के पास चले जाए जो कोचिंग से ना जुड़े हो हमारे और उन्होंने केवल नोट्स परचेस किये हैं तो फिर थोड़ी दिक्कत वाली बा बाते की थी इनके वर्थ के बारे में बताया मैंने आपको इनकी लाइफ स्टाइल के बारे में बताया इनके जो थीम से रही उनके बारे में बताया तो आज भी हम कुछ ऐसे ही मेजर डिसकुशन करने वाते हैं कुछ रिसोर्स से तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि क्योश् समय नहीं कि आप इसे पूरी बुक को थोरली स्टेडी करें तो आपके लिए मैंने कुछ मेजर पॉइंट्स इस बुक से लिए हैं और जो कि आपके लिए बहुत बहुत इंपोर्डेंट होने वाले हैं और यह एक रिसर्च बुक है तो उससे यह पॉइंट से लिए गए हैं दोस्तों और इसमें जो आनन्द है तो यह क्योशन बनता है आनन्द कि टर्म्स कि है इस कि फ्लासोफी कि एज पॉइटिक रियलिज्म आनन्द जो है अपनी फ्लासोफी को किस रूप में दर्शाते हैं आनन्द अपनी फ्लासोफी को पॉइटिक रियलिज्म के रूप में रिप्रेजेंट करते हैं किस रूप में रिप्रेजेंट करते हैं दोस्तों कि उनकी जो philosophy है उनकी philosophy poetic realism तो है ही है इसके साथ साथ कैसी है तो आपको आंसर होगा comprehensive comprehensive historical humanism or humanistic philosophy ध्यान रखना है इसको कि कैसी philosophy है तो आनंद के जो terms करते हैं अपनी philosophy को comprehensive historical humanistic humanism और humanistic philosophy के रूप में इनकी philosophy दिखाई पड़ती है तो poetic realism as well as comprehensive historical humanism and humanistic philosophy है आनंद की philosophy कैसी है question बनता है दोस्तों आपको ये point तयार करना है इसको लिखना है आनंद की जो philosophy है वो कैसी philosophy है आनंद की जो philosophy है दोस्तों वो philosophy है comprehensive historical humanistic और humanism philosophy है आनंद अपनी philosophy को particular realism के रुप में represent करते हैं I hope कि यतना आपके clear हो गया होगा आगे बढ़ते हैं है ऑग één है अबगल, है आपके कर दो दोस्तों क्यार आपकेков सुटά सज। च्रेफ़र हो गढ़ अ़स्तों है झ scarce में आपको तक त हुआ आप कॉ आनन्द फियरलेसली चूज़िस प्रोटेगॉनिस्ट फ्रॉम ड्रैक्स ऑफ हुमिनिटी क्विश्चन ये बनता है आनन्द जो है अपने प्रोटेगॉनिस्ट जो उनके मुख्य किरदार है उनको कहां से चूज करते हैं तो आनन्द फियरलेसली चूज़िस प्रोटेगॉनिस्ट फ्रॉम ड्रैक्स ऑफ लेते हैं इनको जो मानव ताकी जो हुमिनिटी होती है नो हुमिनिटी का जो बिलकुल एक निमनिस्तर होता है वहां से उनके प्रोटेगॉनिस्ट आपको देखने को मिलेंगे जो उनके protagonist है चाहे वो मुन्नों का किरदार हो चाहे वो इसके अलावा आपका बाथा का किरदार हो वो आपको चाहे गौरी का किरदार हो कहां से वो देखने को मिलेंगे वो drags of humanity से आपको वो characters देखने को मिलेंगे ठीक है तो आनंद एक बार फिर से समझे इन points को आनंद जो है अपनी philosophy को poetic realism के रूप में दर्साते हैं इनका जो है comprehensive historical humanism के रूप में philosophy देखी जाती है आनंद fearlessly chooses protagonist from drags of humanity कहां से चूज करते हैं अपने protagonist को drags of humanity से आनंद अपने protagonist को चूज करते हैं इनकी जो protagonist हैं वो कहां से लिए गए है ड्रेक्स of humanity से लिए गए है I hope कि इतना clear हो गया होगा दोस्तों आगे बढ़े कर दूस्ट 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 दूस्तो आनंद के चोईस ओफ करेक्टर्स की बात करें तो आनंद के चोईस ओफ करेक्टर्स को दो भागों में बाटा गया है देरा टू डिविजन्स ओफ आनंद चोईस ओफ करेक्टर्स अब दो डिविजन्स कौन कौन सी है the first is sufferers and the second is saviors याद रखना sufferers and saviors ये दो choices of characters हमें आनंद के works में आनंद के उपन्यासों में देखने को मिलती है डॉक्टर मुल्क राज आनंद के जो उपन्यास है उनमें हमें two choices of characters and choices को हम division of characters भी कह सकते हैं दोस्तों इनको आप division of characters के रुप में भी जान सकते हैं तो आनंद का division of characters है वो कैसा है दो भागों में बटा हुआ है what are the two parts वो दो parts कौन कौन से हैं दियान रखना the first is sufferers sufferers और second की बात करें तो वो है saviors sufferers and saviors ये दो major parts है दो major division है characters के the very first is sufferers and the second is saviors कौन कौन से हैं sufferers and saviors इनके दो major division आनंद के जाने जाते हैं ठीक ना दो major divisions है कौन कौन से divisions है दोस्तो sufferers है और saviors है अब इनकी बात करें sufferers की बात करें आर पत्सक्त रपे उसकि отвечंप izer नाद की बात ता सहर का दात पाब जद discourse आदको hopeस की बात संवा की बात अईब भुब संवा पाह intriguing कोड़ा है सफरर्स रिविल रियल प्लाइट ओफ कंटमप्रेरी इंडिया एंड सेवियर्स प्रोवाइड हॉप अगेंस्ट डेस्पेयर अब ये जो दो हैं दोस्तो एक तो सफरर्स है और दूसरे सेवियर्स है सफरर्स किस चीज को रिविल करते हैं कुश्चन आता है कि जो डिविजन ओफ केरेक्टर्स है आनंद के उपन्यासों में उनमें sufferers और saviors आते हैं तो sufferers किसको reveal करते हैं तो आपका अंसर होगा sufferers किसको दरस आते हैं real plight of contemporary India जो वास्तविक दशा है जो वास्तविक इस्तिती है contemporary society की समाज की जो समकालीन समाज है मुलकराज अनंद के सब्वे उसको represent करते हैं और saviors provide करते हैं hope against despair निराशा में एक आशाक जो है वो provide करते हैं saviors तो इतना याद रहेगा sufferers reveal करते हैं किस चीज को real plight of contemporary India को और दूसरी तरफ saviors जो provide करते हैं वो hope को provide करते हैं hope against despair जो hope है despair के against list आगे बढ़ते हैं इतना समय में आ गया तो इनके अगर दो हम बात करें आनंद के choice of characters के दोस्तों दो भागों में बट गए हैं the very first is sufferers and the second is saviors sufferers reveal करते हैं किसको real plight of contemporary India को और saviors provide करते हैं किसको hope against despair को दोस्तों बहुत-बहुत important questions हैं इनको ध्यान से समझते हुए चलिए आप और मैं यह कहता हूँ कि बहुत आसानी से जैसे आप चिंता कर रहे थे न कि कैसे हम PGT की तैयारी करेंगे कैसे course cover कर पाएंगे दोस्तों वही चीज़ में आपको बताऊंगा selected चीज़े बताऊंगा जो selected आपको एक्जाम में मिलने वाली है और इस बात का दावा है कि 101 परसेंट आपको जो पढ़ाऊंगा वो मिलेगा एक्जाम में और यह कोई over confidence नहीं है यह experience के बलब पर मैं यह बात कह रहा हूं तो उसी तरह से आपको चीज़े strategy के accordingly करा ही जा रही है और जो आपके एक्जाम में आ सकता है दोस्तों जैसे कि आप समझ भी रहोंगे कि रण नीती को मैंने अपने बदला है strategy को भी मैंने थोड़ा सा change किया है और उसी strategy के according मैं आपको पढ़ा रहा हूं ताकि आपका कम समय में ज्यादय वर्क हो जाए और आप अच्छी तरह से उसको समझ पाएं कि अठीक सुझ करनाश समय में करने हिरा कुझा करना करेंद्वें कि आपका कि नींदेग। कि आपका रहे हिस्बाएं पंत्राव चैपका सफेंगे। कि झारे से लिवे टाफेह Deputy रहे औरère fondo कर दो टूज है झाल दोस्तो इससे समझे और एक बार ध्यान से देखिए इसको सबसे में तो यही है इतना ही पुछा जाता है अक्सर तो बाकी तो additional है लेकिन फिर भी सारा समझते हो चलना वो लोग जो यह कहते है कि मुलकराज आनंद के पास तो कोई theory ही नहीं है किस चीज की theory नहीं है fiction की theory नहीं है वो कहीं न कहीं थोड़ा जादा हो सकते हैं या कम हो सकते हैं लेकिन वो उनकी बात सो टके खरी है सही बात है और क्या सही बात है दोस्तो those people who say I have no theory of fiction वो लोग जो यह कहते हैं कि मेरे पास कोई theory नहीं है fiction की और more or less correct वो कम या जादा बिल्कुल सही कह रहे हैं वो या तो जादा मातरा में या कम मातरा में बिल्कुल सही बात कह रहे हैं कि भाईया मेरे पास कोई theory नहीं है ऐसा मुलक राज आनंद खुद accept करते हैं मिला हूँ जिनसे मेरी बाते हुई हैं जिनको मैंने जाना है उनसे मेरे करेक्टर्स जो है वो मिलते हैं तो दोस्तों यही बात है दोस्त पीपल हूँ से I have no theory of fiction are more or less correct जो लोग यह कहते हैं कि मेरे पास कोई theory ने fiction की वो more or less correct है and yet one does not need to formulate a systematic theory to write fiction or react to its variant expressions और one does not need to formulate a systematic theory और किसी को कोई systematic theory चाहिए भी नहीं किसी systematic theory की and to react to various expressions और उसके various expressions पर react करने के लिए भी किसी theory की आवशका नहीं है यह बात किस 더 कई मुल्क राज-आनंद ने तो कुल मिला कर यह ज़ाद रख लेना मुल्क-राज-आनंद और अपने किसी उपन्यास को लिखने के लिए किसी systematic theory की आवशक्ता नहीं थी आपने ये बाद दिमाग में बिठा ली तो ये statement तो यूहीं बैठ जाएगा और ये भी आधरक लेना जो लोग ये कहते हैं कि मुलक्राजानंद के पास तो कोई theory थी नहीं वो तो मुलक्राजानंद खुद कहते हैं हाँ भी ये मेरे पास नहीं है कोई theory लिखने के लिए ठीक है वो तो केवल और केवल समाज से प्रेडित होकर समाज की चीजों को देखकर वास्ट्विक्ता को देखकर चीजों को लिखते हैं अपने उपन नैसों में जगह देते हैं आई हॉप की concept के लिए है आगे बढ़े दोस्तों अगर जो class में आपको enjoyment हो रहा हो अच्छा लग रहा हो तो please वीडियो को like जरूर कर देना और comment section में अपना reply करके जरूर बताना कि आपको मुल्का जानंत पढ़ने में मजा आ रहा है नहीं आ रहा है आगे बढ़ते हैं कि अच्छा आपको कौको कि अच्छा अच्छा आपको अच्छी आख धन्यौत करना फिर थे सब्सक्राइब वह सुखे अच्छा इर थैस वार टिंड लिवा टॉक्राइब। आए प्ध्शक टीक्ष एंडियन नहीं इस दिजिक फिर्ट फिर्ट को फिर्ट एब टॉट।। इन्शे जो शोशल कॉन्टेक्स एक स्ववाजिक स्वारूप है किसका जो इन्डियन नॉबलिस्ट है उनका वो डिफ्रेंट किस से वो ईसी यह बात किस ने कहीम यह मुल्क राज आनंद ने कहीं किस ने कहीं ये बात इस बात को मुल्क राज आनंद ने कहा कि social context जो है किसका इंडिया नॉवलिस्ट का वो different है किसे वो different है हमारा European writer से it was said by मुल्क राज आनंद I hope के लिए रोगया होगा आगे बढ़े तो तो very very most important question है किसे पाज प्रू आनंद रखे प्रूब है और मुल्क राज ढ़े कि दूस्तों यह कुश्चन कैसे आता है यह बहुता देता हूं आनंद फैल्ट टॉर्ण बिट्विन टू वर्ड्स आनंद जो थे वो दो संसारों के बीच में दो वर्ड थे उनके अपने जोन मतलब राइटिंग के हम बात करें हैं तो उस राइटिंग में आनंद के दो जोन रहे दोस्तों उन दो जोन में आनंद जो थे वो बटे हुए थे और यह कुश्चन आता है कि किस की तरह है आनंद ज सो थे वह तू हुवर्ड में दिवाए वो थे मतलब टॉंद थे और इसमें वह दो वर्ड कौन थे ये भी पूछा या सकता है कि नो blueberry की जिसके हम बात करते हैं तू वर्ड की वह तू में कौन कौन से वन वोस ड。 एक तो डैडेड के और दूसरा कैसा है जो अपने आप में पावर्लेस हुआ है जिसके अंदर कोई शक्ती ही रही है वो डेड़ वर्ट से जस्क्त लाइक मैथ्यो अर्नॉल्ड बिल्कुल मैथ्यो अर्नॉल्ड की तरह तो उसमें यह जो आनंद थे वह इस तरह से मतलब फ्रेग्मेंट्स में दो टॉन थे आगे बढ़े तो आनंद के दो वर्ट पता चले आपको एक तो डेड़ और एक पावर्लेस याद रख लेना वन इस डेड़ अन्वादर इस पावर्लेस एक तो डेड़ है और दूसरा पावर्लेस है यह भी बहुत इंपोर्टेंट है बहुत इंपोर्टेंट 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 है इंपोर्टेंट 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 इंपोर्टे just as a writer who has tried to tell the truth of life दोस्तों जैसे कि मैं आपको बताया था कि मुल्क राज आनन्द जो थे वो realistic approach को दर्शाते हैं और मुल्क राज आनन्द के works में जो है हमें समाज का एक आईना समाज का पृतिबिम्ब देखने को मिलता है समाज की वास्टिक पिक्चर देखने को मिलती है तो मुल्क राज आनन्द क्या कहते हैं I wish to be just as a writer who has tried to tell the truth of life मैं चाहता हूं कि लोग अगर जो मुझे judge करें तो एक ऐसे writer के रूप में judge करें जिसने जीवन के सच को बतानी की कोशिस की गई हो की की हो तो दोस्तो मुल्क राज आनन्द ने जीवन के सच को बतानी की कोशिस की इतना याद रख लेना किसने सच को बताने की कोशिस की जीवन के मुलक राज आनन्द ने और वो एक क्या कहते है I am not subject to western categories ये अपने आप में बहुत important है ये अलग भी पूछी ले जाता है इतना हिस्सा I am not say लेके I am not subject to western categories मैं western categories का part नहीं हूँ western writers जैसा लिखते हैं जैसे उनकी theme होती है जैसे उनकी subject होते है तो मैं वैसा part नहीं हूँ ना ही मेरी theme इस परकार की होती है ना मेरे characters वैसे है तो दोस्तों ये बलकि कुछ characters हो लेते हैं western से लेकिन उनको भी वो एक संदेश दे रहे होते हैं एक समाच का आइना दिखा रहे होते हैं तो I am not subject to western categories said by मुलक राज आनंद किस ने कहा है ये? मुलक राज आनंद इस बात को मुलक राज आनंदने कहा है किस के द्वारा कहा गया है? ये बात कही गई है मुलक राज आनंद के द्वारा ठिकना मुलक राज आनंद ने इस बात को कहा है तो I hope PA किलियर हो गया होगा आगे बढ़ते हैं किलियर होगा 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 है आनंद यूज़ लिट्रेचर अज़ टूल और मीन्स तू मोडिफाई सुसाइटी एक विशन पूशा जाता है कि आनंद जो है लिट्रेचर को अज़ टूल यूज़ करते हैं किस चीज के लिए टू मोडिफाई सुसाइटी समाज को मोडिफाई करने के लिए कुछ मोडिफिकेशन लाने के लिए समाज में कुछ चेंज लाने के लिए समाज में कुछ सुधार लाने के लिए आनंद जो है वो लिट्रेचर को एक टूल्स या मीन्स के रूप में यूज़ करते हैं Q. यह आता है Which writer is known as comprehensive historical humanism? किस writer को comprehensive historical humanism के रूप में जाना जाता है Your answer will be Mulkraach Anand अनन्द इस नौन एस अप्रेहंसिव इस्तोरिकल इहुमनिश्म आनन्द को कॉम्प्रीहंसिव इस्तोरिकल हुमनिश्म के रुप में जाना जाता है किसके रुप में आनन्द को जाना जाता है What will be your answer? A comprehensive historical humanism आनन्द is known as comprehensive historical humanism I hope किये किलियर है आगे बढ़े कुश्चन आता है कि कौन से राइटर को comprehensive historical humanism के रुप में जाना जाता है आप का आंसरों का मुल्क राच आनन्द आगे बढ़ते है आप कुश्चन आता है दोस्तों ये question आता है कि आनंद किसकी humanistic philosophy के admirer रहे है तो आपका answer क्या होगा? महत्मा गांदी, रविन्ना टैगोर और पंडित जवाला नहरू इनकी philosophy को मानने वाले, इनकी philosophy को admire करने वाले थे मुल्क राच आनंद तो महत्मा गांदी, रविन्ना टैगोर और पंडित नहरू ये तीनों एक साथ दिये भी हो सकते हैं महत्मा गांदी से प्रवावित थे इसके अलावा ये एक philosophy में इसमें विश्वास करते थे और कहते थे every man is master of his own destiny every man is master of his own destiny हर व्यक्ति अपनी खुद की डेस्टनी का master है अपनी तकदीर का मालिक है हर व्यक्ति this is the philosophy followed by मुल्क राज अनन्द इस philosophy को कौन मानते थे मुल्क राज अनन्द इस philosophy को मानते थे क्या कहते थे every man is the master of his own destiny question दोस्तों ये बनता है कि which writers which of the following writers takes his protagonist from the dirt and the dust of society कौन सा वो लेखक है जो dust और डर्ट of society से अपने protagonist को चुनता है अपने heroes को चुनता है अपने मुखे किरदारों को चुनता है तो आपका answer होगा मुल्क राज अनन्द क्या answer होगा मुल्क राज अनन्द तो मैं इसको लिख देता हूँ protagonist यानि की hero मुखे किरदार मुल्क रज fan टेकस्ट प्रटगौनिस्ट फ्टॉम दिडर्ट एंडस्ट वीजिट ऑफ सुसाइटी यौर आंसर विल भी मुल्क राज आनन्द आपका आंसर क्या होगा दूस्तो मुल्क राज आनन्द होगा प्राज आणन्द जो है वो अपने केरेक्टर्स को कहां से चुनते हैं वो अगे बढ़ते हैं कि अब दो को दो डाइट एंड डस्ट आप सोसाइटी की बात करें तो उसमें मुख्या नॉवल्स कौन-कौन से आते हैं मुख्या वर कौन-कौन से आते हैं एक तो आता है हमारा अन्टचेबल ठीक है फिर आता है दा रोट फिर आता है कुली फिर आता है टू लीवस एंड बड इसके बाद आता है दा ओल्ड वुमें अन्ड़ काव दोस्तों थोड़ा सा मारकर लाइट हो गया है थोड़ी इंक की प्रब्लम आज इंक नहीं है अभी समय तो थोड़ा सा अडिस्ट करना मैं बोल देता हूं अन्टचेबल दा रोड कुली दा लीवस एंड टू लीवस एंड अबड दा ओल्ड वुमें अन्ड़ काव इसके बाद लेमेंट ओन दे डैथ ओफ आमास्टर ओफ आर्ट्स इसके बाद आता है यहीं है केवल जो आपके कहा से सेलेक्ट किये गए है डैट एंड डस्ट से सेलेक्ट किये गए है यहीं अग्याँ अग्याँ एंग यहीं अग्याँ अग्याँ एंड, क्यों यहीं है झाल झाल इनसे वहाँ तो दोस्तों यह कहां से हैं यह जो कैरेक्टर जिनकी रीज सी इनकी फ्रोटकॉलिसौन थे सें टिक्टेमन रखना दट ये अड़ देस्ट डैट एंड डस्ट दैट और डस्ट से हैं डाट से यह करेक्टर्स को चूज करते हैं प्रटागॉनिस्ट को आपने मुझे वहां जल्दी जाना पड़ेगा एक्चुली आठ बजे फिर ऑसकता ऑफिस बंद हो जाए और उससे पहले ही मुझे सारी चीड़े वर्क कराने पड़ेंगे तो आज इतना ही रखते हैं लेकिन आपने देखा कि शॉर्ड टाइम में भी आपको बहुत सारे पॉइंट्स मैंने आपको बताए और इसके अलावा मुल्करा जाननत के अल्रेडी आपके पास काफी पॉइंट्स अल्रेडी मैं आपको समझा चुका हूँ तो उसी तरह से मैं आपको समझा रहा हूं चीजय स्पेसिफिक बता रहो हूं ऐसी चीज़े बता रहा हूं जो एक्जाम में ठंकर आती है तो उनसे पॉइंट्स में आपको तयार करा रहा हूं तो दोस्तों उम्मीदे की क्लास आपको अच्छी लगी होगी अगर जो आपको पढ़ाया हुआ अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर देना और कमेंट बॉक्स में अपना रेपलाई देकर भी बताना थैंक युवरी मुच यूर्च दॉक्टर सेचिन गोश्वामी